हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to exam master channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी भावी शिक्षकों का। और जो भावी शिक्षक प्राइमरी शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं पिछले चार पांच सालों में, तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर प्राथमिक में इक्यावन हजार एक सौ बारह भर्तियों के जो आसार हैं वो निकल के आ रहे हैं। इसका पूरा प्रूफ मैं आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूं कि ये कल की न्यूज है, देख लीजिए। सीएम योगी ने विभागों से रिक्त पदों का विवरण मांगा था। सारे डिपार्टमेंट से उन्होंने एक्शन मोड पर यह विवरण मांगा। सभी विभागों में रिक्त पदों को तत्काल भरे, यह मुख्यमंत्री ने आदेश दिया। अब आज की जो खबर निकल के आ रही है ये देखिए, सीएम की समीक्षा प्रमुख विभागों में रिक्तियां, यानी कल जो सीएम ने मांगा था उसकी समीक्षा करके आज अलग-अलग डिपार्टमेंट में जो खाली पद हैं उनके बारे में जानकारी दिया गया है। देख लीजिए, सबसे पहले माध्यमिक शिक्षा विभाग में समूह का के छियानवे, समूह खा के तीन हजार एक सौ बहत्तर और समूह गा के इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस और समूह घा के बाईस हजार दो सौ तीस पद रिक्त हैं। अब ये छह से आठ की भर्ती है, इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस ये आपके कक्षा छह से आठ वाले जूनियर के पद हैं जो खाली है, जो डाटा दिया गया है सीएम को कि भाई ये डाटा भरिए आप, ठीक है। इसके बाद ये जो समूह ग आप देख रहे हैं ये कक्षा छह से आठ की भर्ती है, जिसमें बीएड वाले शामिल होंगे और बीटीसी वाले भी शामिल होंगे, इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस। अब देखिए, बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक के इक्यावन हजार एक सौ बारह पद, बेसिक शिक्षा विभाग में यानी प्राइमरी स्कूल में इक्यावन हजार एक सौ बारह, वही वाला डाटा जो उनहत्तर हजार के कोर्ट केस के समय दिया गया था, ये भर्तियां पहले से रखे हुए थे, ठीक है, करने के लिए ही। लेकिन कहने का मतलब यह है कि जब लोहा गर्म होता है तब हथौड़ा मारा जाता है। तो अब धीरे धीरे लोहा गर्म हो रहा है, क्योंकि बगल में बिहार सरकार इतनी बड़ी बड़ी भर्ती कर रही है और अब बारी आपकी है, आपके प्रदेश की है। तो ये डेटा निकल के आ रहा है। खंड शिक्षा अधिकारी के अभी चौंतीस पद ही दिखा रहा है, कनिष्ठ सहायक के आठ सौ पचहत्तर पद, परिचारक के तीन हजार नौ सौ उन्नीस पद। तो अब आने वाली दो बड़ी भर्तियां आपको देखने को मिल सकती है मेरे दोस्त। इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस जूनियर की भर्ती, चार हजार नहीं बल्कि इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस ये छह से आठ तक के भर्ती के पद हैं और इक्यावन हजार एक सौ बारह पद ये वन टू फाइव के प्राथमिक के पद हैं। अब सरकार इन पदों पर भर्ती करने का विचार कर रही है। सीएम योगी ने ये आदेश इसीलिए दिया था कि समय रहते अब देखिए बहुत तेजी से आयोग का अध्यक्ष और वो सब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब जो है सेंटर से ताकत लगना शुरू हो गया है और लोकसभा चुनाव से पहले थोड़ा तो माहौल बनाना पड़ेगा, नहीं तो बताइए कहां से क्या होगा। आप सब बहुत समझदार हैं कि भर्तियां तभी आती है जब चुनाव आता है, और चुनाव से पहले आपको अब इतना ज्यादा मतलब कल की जितनी भी खबर आई थी, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि उन पर चीजें जो है वो सही है। आज के न्यूज़पेपर में आप ये चीज देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर एक तो ये है खबर, दूसरी ये है ना कि नियुक्तियों में देरी पर योगी सख्त, कहा सभी विभागों में जल्द से जल्द भरे जाएं खाली पद। सीएम ने मांगा पदों का ब्यौरा, बोले देरी से केवल बैकलॉग बढ़ता है और युवाओं को अपनी योग्यता के अनुरूप अवसर भी नहीं मिलता है। देखिए अब यहाँ पर यह है ना, बेसिक शिक्षा विभाग में इक्यावन हजार एक सौ बारह पदों को खाली बताया गया है और एक्शन मोड पर भर्ती है। ऊपर से देखिए यहाँ पर ये देखिए, जनवरी फरवरी में संभावित है यूपी टेट की परीक्षा, यानी जनवरी में यूपी टेट एग्जाम अगर हो जाता है तेईस जनवरी में जैसे पिछली बार हुआ था, तो यहाँ पर आप देख लीजिए उसके बाद समय नहीं मिलेगा, चीजें बहुत तेजी से होंगी और तुरंत बाद चुनाव के मद्देनजर लगभग पचास हजार पदों पर होगी प्राथमिक शिक्षक भर्ती, यानी अब शिक्षक भर्ती की बारी है उत्तर प्रदेश में। लग जाइए जी जान से, इस बार का यूपी टेट भी बहुत जरूरी है, इस बार का सी टेट भी बहुत जरूरी है। तो अब हम यूपी टेट सी टेट का क्लास साथ ही साथ सुपर टेट का क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप हमारे चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे इस व्हाट्सएप नंबर से जुड़ जाइए, आपको यूपी टेट का हार्ड कॉपी नोट्स मिल जाएगा, सीटेट का हार्ड कॉपी नोट्स मिल जाएगा, सुपर टेट का पूरा हार्ड कॉपी नोट्स मिल जाएगा आपके घर तक। साथ ही साथ इस नोट्स के अकॉर्डिंग आपको बैच मिल जाएगा, क्लासेस मिल जाएंगी। शुरू से कहते ना एक आखिरी बार तैयारी करिए, शुरू से करिए, बेसिक से करिए। जो विषय आप भूल गए हैं, जो विषय आपका कमजोर है, उन्हें मजबूत बनाइए, अपनी ताकत बनाइए, समझ के पूरे आत्मविश्वास के साथ कंपटीशन में बैठिए। पद आपके सामने है, जल्द से जल्द इन पदों पर भर्ती निकलेगी। तैयारी करना शुरू कर दीजिए, पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए, तभी रहेंगे आप सबसे आगे। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।